Hello everyone, welcome to recipes by Farida. Paratha तो सबके फेवरेट होते ही है और सबके घर में बनते भी हैं। उसी paratha को थोड़ा अलग तरीके से बनाए और थोड़ा सा उसको अलग लुक दे दिया जाए तो फिर क्या बात है, मज़ा ही आ जाएगा, है ना। तो फिर चलिए बनाते हैं वेज paratha. तो आइए उसकी प्रोसेस देख लेते हैं। इसके लिए कैबेज को मैं यहाँ पे चॉपर में चॉप कर रही हूँ। आप चाहे तो इसको ग्रेट भी कर सकते हो या फिर बिल्कुल बारीक सा आप इसको काट भी सकते हो। इस तरह से बेसिकली हमें इसको बारीक बारीक काट लेना है। गाजर, कैप्सिकम और प्याज को भी मैं यहाँ पे चॉपर में चॉप कर रही हूँ। आप इसको ग्रेट भी कर सकते हो और बारीक काट भी सकते हो। आप जो चाहे इसमें वेजिटेबल ऐड कर सकते हो और जो आपको पसंद नहीं वो आप इसको इसमें से स्किप भी कर सकते हो। अब इन वेजिटेबल को बोल में निकाल लेते हैं। थोड़ा सा नमक ऐड करके मिक्स कर लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अब कोई भी इस तरह से कपड़ा लेके इसमें वेजिटेबल ऐड कर लेंगे और इस तरह से इसको स्क्वीज़ करके सारा पानी निकाल देंगे। कई बार क्या होता है कि हम जब paratha बनाते हैं तो थोड़ी ही देर में वो सोगी हो जाता है, तो वो paratha सोगी ना हो इसकी मैं आपको ट्रिक बताने वाली हूँ। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना। आप देखिए ये पा, सारा पानी निकल गया है। डोंट वरी, हम इस पानी को भी फेंकेंगे नहीं, इसका भी हम इस्तेमाल करने वाले हैं। ये देखिए ये वेजिटेबल बिल्कुल हमारे ड्राई हो गए हैं। इसमें जिंजर और गार्लिक ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हमें पेस्ट का इस्तेमाल नहीं करना है। आप इस तरह से ग्रेट कर सकते हो या फिर बारीक काट भी सकते हो। बारीक कटे हुए ग्रीन चिलीज़ और बारीक कटा हुआ धनिया, नमक स्वाद अनुसार और ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर लेंगे। हम यहाँ पे और कोई मसाला ऐड नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं वो आप आगे मैं बताती हूँ आपको। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू को मैंने बॉईल कर लिया है, उसे भी हमें ग्रेट कर लेना है इस तरह से। आप चाहे तो इसमें paneer और चीज़ भी ऐड कर सकते हो। मिक्स कर लेंगे। जैसे कि मैंने बताया था कि हम यहाँ पे और कोई मसाला ऐड नहीं कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे शेज़वान चटनी ऐड कर रहे हैं। मैं यहाँ पे दो चम्मच शेज़वान चटनी ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अगर आपको शेज़वान चटनी ऐड नहीं करनी है तो आप अपने बेसिक मसाले इसमें ऐड कर सकते हो। और ये देखिए ये हमारा paratha का stuffing रेडी हो गया है। अब पराठे के लिए हम आटा गूंद लेते हैं। तो इसके लिए एक बोल गेहूं का आटा, नमक स्वाद अनुसार और दो चम्मच तेल ऐड करके मिक्स कर लेंगे।
और जो हमने वेजिटेबल को स्क्वीज़ करके जो पानी निकाला था, उसी पानी से हमें यहाँ पे आटा गूंद लेना है। जैसे मैंने पहले बताया था कि डोंट वरी, हम इस पानी को फेंकेंगे नहीं, तो हम ये पानी का भी यहाँ पे हम इस्तेमाल कर लिया है। और उसी वेजिटेबल जूस में से हमें paratha का आटा गूंद लेना है। थोड़ा सा तेल ऐड करके अच्छे से मसल लेंगे और इसे ढक के 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। इस पराठे को आप ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी बना के एंजॉय कर सकते हो। इवन आप बच्चों के लंच बॉक्स या फिर हस्बैंड के टिफ़िन बॉक्स में भी बना के दे सकते हो। थोड़ा से चिली फ्लेक्स और बारीक कटा हुआ धनिया इस तरह से इसमें स्टिक कर लेंगे। इससे इसका लुक काफ़ी अच्छा आता है। जैसे मैंने पहले बताया कि हम रूटीन paratha को थोड़ा सा अलग लुक दे देते हैं तो सबको अच्छा लगता है, है ना। और इस तरह से बड़ी सी रोटी हमें बेल लेनी है। रोटी को हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। और जो बनाया हुआ stuffing है वो इसमें बीच में हम स्टफ़ कर लेते हैं, क्योंकि हमने वेजिटेबल को स्क्वीज़ करके सारा मॉइस्चर निकाल दिया है। तो इस तरह से अगर आप पराठे बनाते हो तो वो बिल्कुल भी सोगी नहीं होंगे। और इस तरह से हम फोल्ड करके इसको ट्रायंगल शेप दे देते हैं। आप नॉर्मल भी paratha अपने हिसाब से बना ही सकते हो, पर इसका लुक काफ़ी अच्छा आता है और ये बनाने में भी काफ़ी इजी है। ये देखिए कितना बढ़िया दिखने में लग रहा है, है ना। इस तरह से हम सारे पराठे रेडी कर लेते हैं और इसे सेक लेते हैं। इसे हमें मीडियम फ्लेम पे ही सेकना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे हमें इसे सेकना नहीं है। मैं यहाँ पे घी ऐड कर रही हूँ, आप घी, बटर, तेल किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। आप मेरी चैनल पे नए हो और आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी नई वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। और ये देखिए, यह हमारा paratha दोनों तरफ से अच्छे से सिक गया है, इसे निकाल लेते हैं। आई होप आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी और पसंद आई है तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर से करना और एक बार इस तरह से paratha बनाकर भी ज़रूर से ट्राई करना और ये पराठे कैसे बने वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।